हमने 100 स्कूल्स में 100 प्लांट्स प्लांट किए, यानी मैंने 100 पौधे उगाए 100 स्कूल्स में। एक महीने के बाद मेरे इतने पौधे बच गए। मुझे इसका ग्रुप्ड फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बनाना है। फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल होता है कौन सी चीज़ कितनी बारी आ रही है, यानी मेरा 95 सपोज दो बारी आ रहा है, 67 एक बारी आ रहा है, एंड सो ऑन। अगर मैं ऐसे करते रहूँ तो मेरा टेबल बहुत लंबा हो जाएगा, तो मैं इसको ग्रुप कर लेता हूँ। जैसे 20 से 30 के बीच में तीन बारी आ रहा है, 30 से 40 के बीच में चार बारी आ रहा है, एंड सो ऑन। तो पहले हम यहाँ पे ग्रुपिंग करते हैं। ग्रुपिंग के लिए मैं यहाँ पे देखता हूँ मेरा मिनिमम नंबर कौन सा है। मैं अगर नोटिस करूँ यहाँ पे मिनिमम होगा मेरा 23 और मैक्सिमम है यहाँ पे 98। तो मैं यहाँ पे इंटरवल कुछ ऐसे बनाता हूँ, 20 से 29 के बीच में, 30 से 39 के बीच में, ऐसे ही 90 से 99 के बीच में, एंड सो ऑन। तो मैं यहाँ पे जो प्लांट्स हैं इसको मैं कुछ ऐसे डिनोट कर देता हूँ। आखिरी रो हम टोटल के लिए छोड़ देते हैं। अब यहाँ पे हम टैली करते हैं कौन सी चीज़ कितनी बारी आ रही है। पहला नंबर है 95, तो ये होगा मेरा 90 और 99 के बीच में, तो यहाँ पे मैं एक डंडी मार देता हूँ, यहाँ से मैं हटा लेता हूँ। अगला है 67, तो ये होगा 60 और 69 के बीच में, तो यहाँ पे डंडी मार देता हूँ। ऐसे ही अगला है 28, तो यहाँ पे होगा ये। फिर 32, तो ये यहाँ पे होगा। फिर 65, तो ये यहाँ पे होगा। फिर दोबारा 65, तो यहाँ पे होगा। 69 भी यहीं पे होगा। फिर 33, तो ये यहाँ पे होगा। फिर 98, तो ये यहाँ पे होगा। फिर 96, तो ये यहाँ पे होगा। फिर 76, तो ये यहाँ पे होगा। फिर 42, तो ये यहाँ पे होगा। फिर 32, तो ये यहाँ ऊपर होगा। फिर 38 यहीं पे होगा। फिर 42, तो ये यहाँ पे होगा। फिर 40, तो ये यहाँ पे होगा। सिमिलरली 40 दोबारा। फिर 69, अब 69 यहाँ पे आएगा, पर ये फिफ्थ टाइम आ रहा है, पांचवी बारी आ रहा है। तो पांचवी बारी जब आता है तो हम यहाँ पे डायगनली बनाते हैं कुछ ऐसे। ये जो मेरा बंडल होता है ये 5 का बंडल होता है, तो 69 आ गया। अगला है 95, तो ये यहाँ पे आएगा। फिर है 92, तो ये यहाँ पे आएगा। अब क्योंकि ये फिफ्थ वाला एलिमेंट था तो यहाँ पे हमने ऐसे डंडी मार के शो किया ऐसे। सिमिलरली हम बाकी कर लेंगे, तो ये कुछ ऐसा आ जाएगा मेरा। अब यहाँ पे हम काउंट करते हैं नंबर ऑफ स्कूल्स। ये 3 है तो यहाँ पे 3 आएगा। ये मेरा 5 का बंडल है तो ये होगा 5 प्लस 5 प्लस 4 यानी 14। ऐसे ही ये मेरा 5 का बंडल है, ये होगा 5 प्लस 5 प्लस 2 12। सिमिलरली हम बाकी काउंट कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ नंबर ऑफ स्कूल्स का सम करूँ तो ये 100 आना चाहिए। मुझे 100 स्कूल्स गिवन थे क्वेश्चन में। अगर ये 100 नहीं आ रहा तो हमने कुछ गड़बड़ की है।
अब यहाँ पे हमें एक और चीज़ निकालनी है। 50 परसेंट या उससे ज़्यादा प्लांट्स कितने नंबर ऑफ़ स्कूल्स में सर्वाइव किए हैं? अब 50 परसेंट होगा मेरा 50 क्योंकि यहाँ 100 प्लांट्स है टोटल तो 50 से ज़्यादा होगा मेरा ये 50 59 वाला, ये वाला ये वाला ये वाला और ये वाला, ये सारे वाले। तो 50 परसेंट और मोर ये प्लांट सर्वाइव किए हैं 8 plus eighteen plus ten plus twenty three plus twelve यानी 71 स्कूल्स में।